Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
इस वीडियो में हम जानेंगे oppo या Realme के phone में app pining का use kaise कर सकते हैं। यदि आप भी चाहते हो कि आपका phone कोई भी ना चला पाए, भले ही उसको आपके phone का password या पैटर्न लॉक पता हो, तो आप इस setting का use कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको phone की setting में जाना होगा। यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है, उसके बाद आपको सिक्योरिटी पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है, उसके बाद आपको स्क्रीन pining पर क्लिक करना है और यहाँ से इसे चालू करना होगा। तो अभी हमने इसे ऑन किया, उसके बाद हम कोई भी app को ओपन करते हैं। तो जैसे हमने व्हाट्सएप को ओपन किया, और अगर हम चाहते हैं कि कोई भी सिर्फ व्हाट्सएप को ही चला पाए और कोई दूसरी app ना चला पाए, तो उसके लिए आपको रीसेंट बटन पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको ऊपर डॉट पर क्लिक करना है, उसके बाद आपको पिन पर क्लिक करना है और यहाँ पर ओके करना होगा। तो अभी हमने व्हाट्सएप को पिन कर दिया है। उसके बाद हम किसी को भी अपना phone दे सकते हैं। अभी कोई भी हमारे phone में सिर्फ व्हाट्सएप ही चला पाएगा, कोई दूसरी app नहीं चला सकता है। अगर हम इसे बैक पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं ये बैक भी नहीं हो रहा है, सिर्फ व्हाट्सएप ही चल रहा है। पिन करने से mobile के तीनों बटन काम करना बंद कर देंगे, तो कोई भी हमारे phone को नहीं चला पाएगा। और अगर आपको इसे फिर से चलाना है तो उसके लिए आपको रीसेंट बटन और बैक बटन को एक साथ दबा कर रखना होगा। तो अभी हम इन दोनों बटन को एक साथ दबाते हैं तो आप देख सकते हैं ये app अनपिन हो चुका है। तो अभी हम कुछ भी चला सकते हैं। ऐसे ही आप कोई भी app को पिन कर सकते हो। और यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिल जाता है, lock the device when screen pinning is cancelled. तो हम इसे भी चालू कर सकते हैं। इससे होगा क्या, हम जब भी किसी app को पिन करने के बाद उसे अनपिन करेंगे तो वो डायरेक्ट अनपिन नहीं होगा। अनपिन करने के लिए हमको स्क्रीन लॉक का password पूछेगा और password डालने के बाद ही ये अनपिन होगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही।